तो भाई कमाने से आया कि थोड़ा बहुत अगर <laughs> रेवेन्यू आप दिखाएं हमारी जनता को।
हाँ श्योर, मैं दिखा दूंगा आपको। अप्रूवल देगा।
तो यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि जो कल का इनकम दिखा रहा है टेंथ फेब का, अभी वीडियो हम शूट कर रहे हैं यहाँ पे, और टेंथ फेब का है डेढ़ सौ डॉलर और अभी तक ग्यारह दिन में यहाँ पे बन चुका है थर्टी फोर हंड्रेड डॉलर्स।
लोग कहेंगे कि किसी को दो साल लगे, किसी को एक साल लगा मेरे सौ डॉलर आने में। मेरे को ऐसा कुछ नहीं है, मेरे वन मंथ में मैंने फाइव हंड्रेड डॉलर निकाल।
तो 2024 में आपको लगता है कि blogging वगैरह करना सही है, अभी भी इसका स्कोप है, चल रहा है?
स्कोप तो जब तक गूगल है तब तक स्कोप है।
हम्म। Namaste Dosto, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। दोस्तों आप लोगों के काफ़ी डिमांड आ रहा था कि भाई ब्लॉगर्स के इंटरव्यूज लेके आते रहो। बीच में मैंने एक दो अलग वीडियोस कर दिए, जैसे किसी क्रिएटर को मैं लेके आ गया, एक ई कॉमर्स वाले बंदे को लेके आ गया। तो आप लोगों ने बोला कि भाई ब्लॉगर्स के तुम वीडियोस लेके आते रहो। तो आज हमारे साथ एक जाने माने हैं ब्लॉगर और affiliate marketer Kishan जी। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर।
कि
तो किशन जी, सबसे पहले मैं चाहूँगा एक छोटा सा इंट्रो आप अपनी जुबानी देते हैं हमारी ऑडियंस को।
मैं पिछले पाँच छः साल से सबसे पहले मैंने करा affiliate marketing, और उसके कुछ साल बाद जब फिर मैंने blogging भी स्टार्ट करी, और then अब भी मैं एफिलिएट भी और blogging then guest post services भी मैं प्रोवाइड करता हूँ।
ठीक है, ओके। तो गाइस हम इनसे जानेंगे पूरा डिटेल में कि इन सब चीज़ों से कितना बना रहे हैं, कैसे बना रहे हैं, और कोई नया बंदा करना चाहेगा तो कैसे कर पाएगा। तो दिल थाम के आप इस पूरे वीडियो को देखिए, बहुत सारी वैल्यू आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। उससे पहले मैं कहूँगा कि सब्सक्राइब कर दो अगर आपने नहीं किया तो, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। आ, किशन भाई, मेरे को एक चीज़ बताइए, आपने blogging की शुरुआत कब से करी? blogging और affiliate marketing की शुरुआत
हाँ, सबसे पहले मैंने affiliate marketing स्टार्ट करी थी आज से करीब पाँच साल पहले, पाँच छः साल हो गए हैं।
पाँच पाँच छः साल पहले। ओके, तो affiliate marketing और blogging में थोड़ा डिफरेंस समझाएंगे, क्या होता है?
affiliate marketing होता है एक्चुअली जैसे हम कोई प्रोडक्ट्स जो होते हैं उनको प्रमोट करते हैं एज अ रिव्यू अपने ब्लॉग पे, उसका एक रिव्यू देते हैं, उसके बेनिफिट, उसके यूसेज, उसके साइड इफेक्ट्स एंड
तो जो अफिलिएट आप करते थे ब्लॉग के थ्रू करते थे कि एड्स के थ्रू करते थे?
ब्लॉग के थ्रू, ब्लॉग ओनली ब्लॉग्स, मतलब ऑर्गेनिक ट्रैफिक।
ओके, ब्लॉग के थ्रू करते थे। तो वो भी blogging ही हुआ,
हाँ, एज अ blogging ही हुआ, पर उसमें हम एडसेंस या कोई नहीं, ओनली एफिलिएट।
एडसेंस से नहीं कर रहे थे आप। अभी आप क्या क्या कर रहे हो?
अभी एफिलिएट थोड़ा कम कर दिया है, बट एफिलिएट एंड blogging जो एडसेंस के थ्रू, और तीसरा हमारा guest post services.
हम्म, Guest post services. तो गेस्ट पोस्ट सर्विसेज थोड़ा सा समझाएंगे क्या होता है?
Guest post mean जैसे आपके पास स्पॉन्सर पोस्ट आते हैं, लोग आएंगे कि उनको एक आपकी वेबसाइट है कोई जो ग्रो हो रखी है, उस पर आपको कहेंगे कि एक पोस्ट दे दीजिए, हमें बैकलिंक चाहिए, do follow backlink मांगते हैं उसके थ्रू, तो उसका हम चार्ज करते हैं fifty to hundred dollar पर पोस्ट।
okay, हम्म, ठीक है। तो गाइज एक और चीज़, जो लोग बिगिनर्स हैं जिनको blogging के बारे में ज़्यादा नहीं पता, तो आपको बता दूं, जब भी आप ब्लॉग शुरू करते हो तो ऐसा नहीं कि आप सिर्फ गूगल एडसेंस से ही पैसे अर्न करोगे या सिर्फ गूगल एडसेंस से ही मोनेटाइज करोगे। उसमें हम अगर प्रोडक्ट रिव्यूज़ करते हैं, हालांकि उसमें भी आपको डीप जाना पड़ता है, निश रिसर्च करना पड़ता है कि कौन से निश का हम प्रोडक्ट रिव्यू करेंगे तो सेल्स आने के चांसेस है, क्या क्वेरीज लोग सर्च करके हमारे ब्लॉग पोस्ट पे आ रहे हैं, तो वो भी एक अलग टेक्निक है। affiliate marketing भी एक अलग लेवल की स्किल है। तो affiliate marketing के थ्रू हम मोनेटाइज कर सकते हैं, जिसमें अफिलिएट के बारे में अगर पता होगा तो कोई भी प्रोडक्ट अगर आप सेल करवाते हो तो एक पर्टिकुलर कमीशन हमें मिलता है पर प्रोडक्ट सेल होने का। उसके अलावा गेस्ट पोस्ट, जो बहुत ही पुराना तरीका है ब्लॉग से एडिशनल इनकम करने का। एग्जाम्पल के लिए आपकी साइट थोड़ी पुरानी हो गई है, दो तीन लाख का ट्रैफिक आ रहा है, अच्छा खासा डोमेन रेटिंग है और अथॉरिटी आपके साइट की है, तो दूसरे ब्लॉगर्स या दूसरे वेबसाइट ओनर्स आपको रीच आउट करते हैं कि आप हमारा लिंक अपने ब्लॉग पोस्ट में लगा दो या फिर हमारा ये पोस्ट पोस्ट कर दो अपने ब्लॉग पे पब्लिश कर दो, तो उसका कुछ अमाउंट आपको देते हैं। वो आपकी निगोशिएशन स्किल पे डिपेंड करता है कि आप कितने में उनको लाइक कितना चार्ज करते हो उनसे। तो मोटा मोटी गेस्ट पोस्ट यही है, तो आप ये चीज़ करते हो।
वही वही यही गेस्ट पोस्ट है। ये है कि अगर आपका मान लो कई लोगों के कमेंट्स भी आते हैं, मेरे पास भी आते हैं कि हमारा एडसेंस अप्रूवल नहीं मिल रहा हमें बहुत, तो मेरी खुद के ऐसे साइट्स हैं जिन पे एडसेंस है ही नहीं, मैं सिर्फ गैस पोस्ट से ही अर्न करता हूँ, ओनली गेस्ट पोस्ट से ही।
ओके ओके, तो कैसे पैसे कमा, अच्छा गेस्ट पोस्ट से पैसे कमाते हैं। मतलब अगर गूगल एडसेंस नहीं हो रहा है इनेबल तो हम गेस्ट पोस्ट के थ्रू कमा सकते हैं, बराबर।
तो आपको डिपेंड नहीं रहना उस पर
मतलब एक अलग सोर्स है मोनेटाइज करने का।
मोनेटाइज का।
ग्रेट, तो हम इसके बारे में थोड़ा और डिटेल से जानेंगे। तो अभी करंट में आपकी क्या इनकम हो रही है इन सब चीज़ों से मोटा मोटी
दी eight to ten K dollars
dollars? तो आठ से दस हज़ार डॉलर्स कर रहे हैं Per month, जो इंडियन रुपीज़ में हो जाते हैं अराउंड आठ लाख के करीब।
per month. हम्म आठ।
बढ़िया। तो कभी लाइक शुरू से ही आपने लाइक इन सब चीज़ों में ही आ, किया, लाइक blogging ही किया, यूट्यूब पे कभी आने का नहीं सोचा?
नहीं सोचा है बट वही है कि बिजी शेड्यूल blogging में।
और ये जो जो आप पैसे आप बनाते हो इसमें कोर्सेज वगैरह भी सेल करते हो आप?
नहीं, आज तक मैंने कोई कोर्स सेल नहीं किया, नहीं, नथिंग, कुछ भी नहीं।
कोई सर्विसेज सेल करिए? ओके, तो गाइस यहाँ पे क्लियरली आप समझ सकते हो कि भाई सिर्फ अपने ब्लॉग पोस्ट के जरिए ही पैसे बनाते हैं, कोई किसी को कोर्स नहीं चिपकाते हैं, ना ही किसी को सर्विसेज या फिर कोई कंसल्टेंसी ये सब चीज़ें करके नहीं कमा रहे हैं। तो इनका जो इनकम सोर्स है वो blogging और affiliate marketing ही है। तो भाई एक लोगों के motivation के लिए आप वो दिखा पाओगे, मतलब दिखा सकते हो?
हाँ, मैं आपको शॉर्ट वीडियो है उसका प्रूफ दे दूँगा।
ठीक है, तो आपको वीडियो दिख जाएगी स्क्रीन पे, तो आप देख लेना। और मैंने वेरीफाई किया है तो इतना तो भरोसा करना पड़ेगा। सतीश के वीडियोस का मतलब दूसरा नाम ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी का दूसरा नाम सतीश के वीडियो, साला मैं ही बोल रहा हूँ।
ट्रांसपेरेंसी नाम सतीश के वीडियो।
<laughs> ओके, तो blogging से फर्स्ट इनकम करने में कितना टाइम लगा था आपको?
देखो मैं सच बताऊँ तो blogging से नहीं, मैं affiliate marketing स्टार्ट करी थी, तो उससे मुझे लोग कहेंगे कि किसी को दो साल लगे, किसी को एक साल लगा मेरे सौ डॉलर आने में। मेरे को ऐसा कुछ नहीं है, मैंने वन मंथ में मैंने फाइव हंड्रेड डॉलर निकाल दिए एफिलिएट।
कैसे कमाए थे वो पाँच सौ डॉलर पहले महीने में?
affiliate marketing एक्चुअली मैंने वेबसाइट ली, उस पर आपके जो होते हैं ना हेल्थ फिटनेस न्यूट्रा कैटेगरी होती है, तो हाँ न्यूट्रिशन से और वो है जो मैं इंडिया में नहीं बाहर सारा, क्योंकि वहाँ प्राइस जो वहाँ पे मिलेगा ना वो यहाँ नहीं मिल पाएगा।
ओके, न्यूट्रिशन से रिलेटेड नहीं मिलेगा ऑब्वियसली।
और यूट्यूब में भी आपको सी
यूट्यूब में भी जैसे देख लो तो बीस गुना ज़्यादा मिलता है बाहर यूएस में, इंडिया में लाइक एक भी हज़ार व्यूज़ के एक डॉलर भी नहीं मिलते कभी कभी।
यहाँ एक डॉलर तो वहाँ सौ डॉलर मिलेंगे आपको।
हाँ अच्छा, इतना गैप रहता है। हम्म।
तो मैंने फिर एफिलिएट के थ्रू मतलब प्रोडक्ट रिव्यू करे, साइट बनाई एक्सपायर डोमेन लेके।
अच्छा,
हाँ, क्योंकि एक्सपायर डोमेन का है कि अब वो थोड़ा सा जल्दी वर्क करने लग जाता है, बनी बनाई होती है, पर वो थोड़ा एक्सपेंसिव होता है और उसमें ये भी है कि ज़रूरी नहीं है आपका एक्सपायर डोमेन वर्क करे, तो उसके लिए अगर आपका बजट है और आप रिस्क ले सकते हो तो हाँ तो मैंने वो स्टार्ट करा।
उसकी अथॉरिटी बनी बनाई होती है थोड़ी सी। हम्म। एक्सपेरिमेंटल है बेसिकली पूरा। हम्म।
कुछ टाइम विद इन ट्वेंटी डेज़ में मुझे सेल आनी स्टार्ट हो गई थी।
तो भाई इतने एडवांस लेवल का कैसे शुरू कर लिया आपने? कि यूजुअली तो लोग कहाँ पे?
एक्चुअली मैं पहले जॉब करता था, एक कंपनी थी उसमें जॉब करता था, वहाँ से डिजिटल मार्केटिंग की जॉब करता था पार्ट, मतलब वहाँ करता, बाकी मैं पढ़ रहा था सरकारी नौकरी <laughs> के लिए, Stenographer प्रोफेशन है।
हम्म। डिजिटल मार्केटिंग की Job करते थे। अच्छा। तो अभी मतलब जॉब भी किया आपने?
मैंने छोड़ दी जॉब भी, साथ साथ जॉब भी कर रहा था मैं, गवर्नमेंट जॉब, मतलब कॉन्ट्रैक्चुअल थी पहले मेरी, फिर मेरा चंडीगढ़ हाई कोर्ट में नंबर फाइव मतलब क्लियर हो गया था।
गवर्नमेंट Job? गवर्नमेंट जॉब भी आपने किया हुआ है?
हाँ, चार साल मैंने <laughs> मैंने फिर मेरा एक चंडीगढ़ हाई कोर्ट का पीए का पर्सनल असिस्टेंट होता है, उसकी पोस्ट का मेरा प्री क्लियर हो गया था।
चलो अभी थंबनेल का हमको आइडिया मिल गया। हाँ।
उसका मुझे स्किल टेस्ट देना था खाली, पर जब तक मेरा माइंड सेट चेंज हो चुका था।
तो सैलरी बताना चाहोगे तब कितना था?
मेरी सैलरी उस टाइम थी ट्वेंटी फाइव
पच्चीस हज़ार रुपये।
कॉन्ट्रैक्चुअल, मैं कॉन्ट्रैक्ट पे करता था गवर्नमेंट रेलवे में, एनएचए में। पर जब मेरा जो चंडीगढ़ हाई कोर्ट का जो क्लियर हुआ था, तो उस टाइम मैंने कितने साल से मैं जॉब के लिए प्रिपरेशन कर रहा था कि मुझे जॉब ही करनी है, ये तो साइड बाय साइड चलो मैं कर रहा हूँ। पर उस टाइम मेरा फिर माइंड सेट क्या चेंज हुआ बहुत कि मेरे को जॉब नहीं करनी अब,
पैसे यहाँ से ज़्यादा बनने लगे।
पैसे जा, क्योंकि जो फिनेंशियल फ्रीडम थी ना वो जॉब से नहीं मिलती, जो मुझे blogging में फ्यूचर दिखा।
अनलेस एक बहुत हाई पेइंग जॉब
हाँ, बहुत हाई हो तो गवर्नमेंट में तो आपको, मैं अगर रिटायर होने तक भी जाता तो एक सवा लाख बस मंथली।
मंथली आता। हम्म।
पर मुझे फिर blogging में ही फ्यूचर दिखा। अच्छा मैं
तो ये जो लोग तैयारियां कर रहे हैं उनके आप दिल पे मतलब वो कर रहे हो, पत्थर कुरेद रहे हो आप एकदम।
नहीं, वो नहीं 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 होता है, कईयों का होता है कि मेरे को यही करना है बस, वो पचास हज़ार में सेटिस्फाई है कि मैं चला सकता हूँ, मेरे को करे, बुरी नहीं है, अच्छी अच्छी चीज़ है, ठीक है।
जिनको करना है वो करे, मेरे को नहीं जम रहा था तो मैंने ऐसा।
अगर आप पार्ट टाइम आप कुछ करना चाहते हो तो blogging है, पार्ट टाइम भी आप कर सकते हो।
हम्म। तो वो सरकारी जॉब प्लस फिर ये डिजिटल मार्केटिंग में कैसे आए आप, थोड़ा सा ये बताओ।
क्योंकि मैं एक्चुअली मैं नॉर्मल फैमिली से, पुअर फैमिली से था, तो जॉब भी करनी थी, पढ़ाई भी करनी थी और तैयारी भी करनी थी। तो मैंने वो जॉब करी, चार हज़ार रुपये की जॉब स्टार्ट करी थी मैंने पहले एक कंपनी में। तो वहाँ से फिर मैं शाम को क्लासेस भी लेता था, आने के बाद पाँच बजे आने के बाद क्लासेस लेता था। उसके बाद फिर रात को और सुबह उठ के काम भी करता था, blogging, affiliate marketing.
Okay.
तो वहाँ से धीरे धीरे मैंने सबसे पहले मोबाइल लिया नौ हज़ार का, फिर लैपटॉप लिया, फिर स्कूटी वो ली, सब blogging से, मतलब घर वालों से कुछ नहीं लिया, उन्होंने पढ़ाया लिखाया बस कराया सब, फिर मैंने अपने पैसों से सब लिया है, मतलब सब blogging की ही then है।
blogging के पैसे से। हम्म। ओके। तो जो आपका अफिलिएट इनकम रहता है और एडसेंस इनकम रहता है, कितना वो रहता है रेशियो?
हाँ इसमें कह सकते हैं फोर्टी सिक्सटी क्योंकि एफिलिएट मैंने अब कम कर दिया है।
फोर्टी किसका? ओके।
तो फोर्टी नहीं तो पहले हंड्रेड मेरा एफिलिएट ही था।
क्या रीज़न था अफिलिएट कम करने का?
एफिलिएट कम करने का एक्चुअली ना वो अब गूगल अपडेट्स भी आने लग गई थी। आ, आ ही रही हैं अभी भी। तो साइट डाउन है जिस तरीके से हम करते थे तो पोस्ट
तो साइट डाउन तो एडसेंस में भी होता रहेगा।
हाँ एडसेंस में भी होता है। पर यह है कि उसमें हम चेंजेस कर करके उसको कुछ अपडेट पर उसमें क्या वो पेनल्टी में चली गई थी मेरी एक बार साइट और फिर कुछ लोग पेड ऐड चलाने लग गए।
ओके।
और जो ऑफर्स होते हैं ना उन पे भी रेस्ट्रिक्शंस आने लग गए कि सर्च ट्रैफिक कम अलाउ होने लग गया।
अच्छा।
तो इसलिए मैंने उसको साइट को फिर डाउन कर दिया। फिर मैं blogging और गैस पोस्ट सर्विसेज में।
तो अभी गेस्ट पोस्ट में बताना चाहेंगे कि एक पर्टिकुलर गेस्ट पोस्ट के लिए आपने मैक्सिमम कितना चार्ज किया है?
मैंने मैक्सिमम अभी तक किया है दो सौ डॉलर।
दो सौ डॉलर।
उसमें ये नहीं कि आप मुझे चार लाख पाँच लाख का ट्रैफिक चाहिए। मिनिमम मेरा था फिफ्टी थाउजेंड मंथली पे मेरे को दो सौ डॉलर मिल गए थे।
पचास हज़ार ट्रैफिक लेते हैं तो। ओके।
और बाहर सारा टायर वन कंट्री का ट्रैफिक इंडिया से नहीं।
तो उसमें ऑन एन एवरेज क्या रहता है गेस्ट पोस्ट का चार्ज?
को अगर आपकी बाहर का ट्रैफिक अगर आपका मंथली दो से पाँच हज़ार का भी ट्रैफिक है तो मिनिमम टेन डॉलर से ट्वेंटी डॉलर आपको मिल जाएंगे गैस पोस्ट के। और उसमें बल्क ऑर्डर्स भी आते हैं, जैसे कोई कंपनी है वो आपसे कांटेक्ट करती है कि हमारी सौ पोस्ट हैं, हम आपको थर्टी डॉलर पर पोस्ट देंगे, तो वो आपका एक बल्क ऑर्डर आ गया सीधा।
ठीक है। तो अभी थोड़ा सा आपके blogging पे हम बात करते हैं। आपके जो blogging में किस तरह के साइट्स पे आप काम कर रहे हो, क्या कंटेंट रहता है?
मैं एक तो न्यूज़ बेस्ड साइट न्यूज़ बाहर की और आपकी हेल्थ एंड फिटनेस, मतलब उसी में एक ही साइड में हम सारी कैटेगरी कवर कर देते हैं।
न्यूज़ साइट्स हैं बाहर के। ओके।
मेन एथलीट के लिए अलग, athlete micro niche, micro niche जैसे अगर कोई आ, आपका ब्रेन के लिए है कोई प्रोडक्ट, तो हम सिर्फ उस ब्रेन पे ही बनाएंगे उस साइट को, उससे रिलेटेड ही हम ब्लॉग्स डालेंगे, इंफॉर्मेशनल ब्लॉग, फिर कमर्शियल ब्लॉग्स, रिव्यू ब्लॉग्स।
तो अफिलिएट भी उसी साइड में करते हो एडसेंस? अच्छा, अफिलिएट का अलग है। तो affiliate okay, micro niche.
जो
तो अगर जो आपका न्यूज़ ब्लॉग है उसका ट्रैफिक वगैरह आप बताना चाहेंगे कितना है
न्यूज़ ब्लॉग का मेरा भी था, अभी थोड़ा डाउन हो गया है, था वन लाख प्लस था बाहर का, सारा बाहर का आरपीएम बढ़िया रहता है उसका।
बाहर? तो बाहर मतलब अच्छा आरपीएम रहता है। हम्म।
वहाँ पे आपको ये नहीं देखना कि मेरे को वन मिलियन पे ही जाना है या इतना ट्रैफिक, वहाँ पे आपके एक लाख पे भी आपको अच्छा खासा एडसेंस प्लस।
तो जैसे बिगिनर्स को करना रहेगा तो कैसे करेंगे?
बिगनर्स को अगर देखो, अगर बिगनर्स को करना फ्रेश डोमेन ले, और अगर राइटिंग स्किल है तो वो खुद राइट कर सकता है, और नहीं तो अगर बजट है तो वो बाहर से भी राइटर को हायर फ्रीलांस ले और उसको प्रॉपर
लेकिन बेसिक जानकारी तो होनी ही चाहिए ना।
हाँ बेसिक आपको पहले सीखना पड़ेगा उसको कि मतलब एस टाइटल क्या होता है मेटा मेटा डिस्क्रिप्शन क्या है, कैसे उसको इम्प्लीमेंट करें हम उस पर ये सारी चीज़ उसको पता होनी चाहिए।
हम्म।
तब जाके वो ये मैंने खुद ऐसा नहीं कि मैंने कहीं से कोर्स लिया है या कुछ है मैंने जो जो मेरे को दिक्कतें आई कि ये चीज़ क्या है तो मैंने यूट्यूब किया, यूट्यूब पे सब है।
ओके।
आपको किसी पेड कोर्स में जाने की ज़रूरत नहीं है। आज तक मैंने यूट्यूब पे है, आपकी वीडियो से बहुत सारी चीज़ें सीखी मैंने।
मतलब सारा कुछ आपने यूट्यूब के से सीखा है। क्या बात। थैंक यू जी।
और भी
आप लोग भी अगर लाइक नए हो और जानना चाहते हो कि blogging एंड ऑल क्या है, पोस्ट कैसे लिखना होता है, कीवर्ड रिसर्च कैसे करते हैं, तो इन सब के ऊपर हमने एक अलग से पूरा प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, एक एक वीडियोस है आपको एपिसोड वाइज, तो आप वो देख सकते हैं और आप चाहें तो शुरू कर सकते हैं, टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है।
इंस्पिरेशन थी मेरे को, आपको भी थी उनसे, Harsh Agarwal, Affiliate marketing, affiliate marketing उनकी मेन था, तो वहीं से मैंने भी स्टार्ट की थी।
Harsh Agarwal ji. blogging blogging के लिए मैंने उनसे सीखा है। हम्म। बढ़िया, उनका एक शॉर्ट मिल आउट जो ब्लॉग है वहाँ से आ, उनके साथ भी मैंने एक podcast किया हुआ है।
शाउट मी लाउड, हाँ देखा है मैंने,
आ, तो एक होता है कि भाई जिनसे आपने चीज़ें सीखी और उनके साथ में आप फ्रेम शेयर कर रहे हो, तो मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात थी उनके साथ वीडियो करना, और बहुत कुछ ऐसे ऑफ कैमरा भी बहुत कुछ सीखने को मिला, अभी भी कनेक्टेड हैं।
किया बढ़िया।
तो हर्ष अग्रवाल जी, बहुत सारे जो ब्लॉगर्स हम देखते हैं आज, उनसे ही ज़्यादा करके सीखा है उन्होंने।
guest posting मेरी, मैं ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ।
हम्म, तो 2024 में आपको लगता है कि blogging वगैरह करना सही है, अभी भी इसका स्कोप है, चल रहा है?
स्कोप तो जब तक गूगल है तब तक स्कोप है, सर्च जब तक है तो स्कोप बना रहेगा।
हम्म, गूगल सर्च जब
बस ये है कि चेंजेस आपको अकॉर्डिंग टू गूगल चलना पड़ेगा, उसके अपडेट्स, उसके एल्गोरिदम्स आपको।
बराबर, और इवन लोगों का बिहेवियर भी देखना है कि लोग कैसे क्वेरीज क्या कर रहे हैं।
हाँ, क्या सर्च क्वेरी, वही जो क्वेरी है वो कीवर्ड रिसर्च जिसे कहते हैं, आपका मेन कमांड उस पर होनी चाहिए, कीवर्ड रिसर्च,
तो अभी जैसे न्यूज़ पे हम लोग भी कर रहे हैं बट इंडिया में कर रहे हैं, तो हमारा भी मतलब सर्च और डिस्कवर का ट्रैफिक मिक्स रहता है, तो आप लोग का ट्रैफिक का सोर्स कैसे रहता है?
सर्च मेन सर्च से डिस्कवर नहीं, बहुत यह कुछ पोस्ट चली गई चली गई, नहीं तो
डिस्कवर नहीं करते आप? अच्छा, लोगों का तो ये भी रहता है ना कि भाई न्यूज़ में ऑलरेडी इतने सारे मीडिया वाले हैं जो ऑफिशियल बहुत बड़े बड़े current news,
current news, current news को आप अगर टारगेट करते हो, जैसे गूगल ट्रेंड आप यूज़ कर सकते हो, सबसे बेस्ट तरीका वही है गूगल ट्रेंड, हम वो वही यूज़ करते हैं।
तो उसमें भी कोई पर्टिकुलर निश होता है या फिर हर तरह का?
नीच अब आप जैसे स्पोर्ट्स हो गया, बाहर जो यूएस में स्पोर्ट्स बहुत फेमस है, उनके भी लोकल स्पोर्ट्स हैं, तो आप वो करोगे और उसमें ट्रेंड पे क्या चल रहा है, जैसे इंडिया में है क्रिकेट बहुत फेमस है, वहाँ पे फुटबॉल है, बास्केटबॉल है, और एंटरटेनमेंट सबसे अच्छा चलता है, वो तो हर यहाँ पे भी है वहाँ पे भी।
हम्म, ठीक है,
तो ट्रेंडिंग में जो चल रहा है उसकी ज़ीरो डिफ़िकल्टी होती है, अगर जो सबसे पहले डालेगा वो आएगा।
हम्म।
और हमारे ब्लॉग
तो कई बार जैसे मान लीजिए गूगल ट्रेंड्स में हमें कीवर्ड्स दिख जाते हैं तो उन पे हम कंटेंट कहाँ से लाएंगे, उस कैसे पता चलेगा भाई इसमें क्या मटेरियल डालना है, वो कैसे करते हो आप लोग?
एक्चुअली जो मेन है ना उससे रिलेटेड क्या क्वेरी हो रही है, लोग उसके बारे में क्या जानना चाहते हैं,
हम्म इंटेंट
इंटेंट उसका क्या है, तो उसी को हम उठाते हैं।
हम्म।
उससे रिलेटेड और भी मतलब कोई अगर सेलिब्रिटी है उससे रिलेटेड कुछ सर्च हो रहा है तो लोग मेन तो वो जो इंसिडेंट होगा उसको सर्च करेंगे, उसके साथ साथ वो जानना चाहेंगे कि उसके बारे में भी ये क्या है, कौन है।
हम्म। Okay.
तो एक बायो टाइप भी है उसके साथ हम राइटर को दे देते हैं, वो लिख के फिर पब्लिश करता है। कुछ न्यूज़ साइडें फॉलो कर लेते हैं बाहर की, जो वहाँ का कंटेंट ही मिलता है।
ओके। तो अभी जैसे आपको पाँच छः साल का एक्सपीरियंस हो गया है blogging फील्ड में, तो आपके हिसाब से अभी किन नीचेस पे अगर हम काम करें तो सक्सेस मिलने के चांसेस है, किस तरह के नीचेस पे काम करने चाहिए?
नीचे से है जैसे कि मेनली मैं तो न्यूज़ पे ही करता हूँ, उसमें मल्टी होता है, पर उसमें भी क्या है कि आपका एंटरटेनमेंट सबसे ज़्यादा बूम करता है, स्पोर्ट्स सेकंड पे, और फिर बाकी आपका फाइनेंस और हेल्थ एंड फिटनेस, ये थोड़ी डिफ़िकल्ट कॉम्पिटिटिव है काफ़ी।
कॉम्पिटिटिव है। हम्म।
उसमें अगर आपको जाना है तो फिर मैं जो यूज़ करता हूँ एक्सपायर डोमेन्स, जिनकी अथॉरिटी ऑलरेडी होती है।
अच्छा। तो एक्सपर्ट डोमेन के बारे में थोड़ा बताइए।
एक्सपायर डोमेन्स जैसे होते हैं कि कोई पिछले कोई पहले कंपनी है या कोई अदर है, जैसे कोई डिपार्टमेंट, आजकल लोग गवर्नमेंट एक्सपायर डोमेन यूज़ करते हैं पर वो बाहर नहीं वर्क करता, वो इंडिया में ही चलता है।
हम्म। हम्म।
तो जैसे कोई कंपनी का डोमेन है तो उसको उसकी कुछ ना कुछ अथॉरिटी बनी होती है, बैकलिंक्स अथॉरिटी है उसकी, डी आर है, डी ए पी ए है, गूगल की नज़रों में उसकी अथॉरिटी पहले से बनी हुई है, तो उसको पुश करता है जल्दी।
ठीक है। हम्म।
जैसे मैंने डोमेन परचेज़ किया, उसको मैंने सेटअप करके अपने ब्लॉग्स डालने स्टार्ट करे, तो विद इन इंडेक्स होते ही वो आपको रैंकिंग दिखा देगा।
ट्रैफिक आना शुरू हो जाएगा।
सेकंड पेज पे कुछ कुछ कीवर्ड्स ऐसे होंगे जो आपके फर्स्ट पोजीशन पे भी चले जाएंगे, तो उस टाइम से आपका ट्रैफिक आना चालू हो जाएगा।
हम्म। और ज़्यादातर जो नए ब्लॉगर्स हैं उनका मेन यही कंसर्न रहता है कि हमने blogging वगैरह चलो शुरू कर दिया, ब्लॉग पोस्ट भी करने लगे, ट्रैफिक कैसे लाएं इनिशियली?
ट्रैफिक इनिशियली आपको अगर लाना है तो एक तो आप अगर फ्रेश डोमेन यूज़ कर रहे हो तो आप सबसे पहले उसको सोशल शेयर, मैं जो अगर फ्रेश डोमेन बनाता हूँ तो सबसे पहले मैं एक महीने तक कंटेंट डालता हूँ पहले, मतलब एडसेंस भी अप्रूवल के लिए नहीं डालना आपको, कुछ भी नहीं, सिर्फ आपको जो फोकस करना है कंटेंट पे।
हम्म। ठीक है।
आपका जितना कंटेंट रिच होगा वो उतना ही जल्दी रैंक करेगा, चाहे वो इंडिया हो चाहे बाहर का हो, सब जगह सेम। उसके बाद आपके और आपका जो कंटेंट है ना वो पूरा ऐसे ऑप्टिमाइज होना चाहिए, आपको उसमें इमेज भी यूज़ करनी है, ये नहीं कॉपी पेस्ट कर दिया, आप खुद ही उसको बनाओ। पहले होता था हम भी यूज़ करते थे, उठाई यहाँ से गूगल से उठा ली और कर ली, पर वो चीज़ अब नहीं है। आपको खुद ही अपनी मतलब एक प्योरिटी होती है ना चीज़ में, वो आपको कंटेंट में देनी होगी। आपको वीडियो वीडियो यूज़ कर लो कंटेंट में, उससे रिलेटेड यूट्यूब से अगर मिलती है आपको तो वो डाल दो।
एम्बेड
खुद नहीं बना सकते, एम्बिट कर दो उसको, ठीक है। इमेजेस बनाओ, अगर कोई गाइड है, जैसे उसने गाइड दिया कि स्टेप बाय स्टेप गाइड दिया है उसने कि how to fix this error, तो आपको उसमें स्क्रीनशॉट या कुछ लगाने पड़ेंगे इमेजेस के, प्रॉपर गाइड मिले उसे, विजुअलाइज बना के।
यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा करें।
हाँ बिल्कुल, तो वो आपको रैंकिंग से गूगल भी नहीं रोकेगा, चाहे आपकी अथॉरिटी पाँच हो या फ्रेश हो या आपका एक्सपायर्ड हो, वो आएगा ही आएगा रैंकिंग में।
हम्म। और एक नए बंदे के लिए आ, किसी नए ब्लॉग को ग्रो करने में कितना वक्त लग सकता है?
अगर फ्रेश डोमेन है और आप कंटेंट अच्छा डाल रहे हो तो विद इन वन मंथ में भी आपको रैंकिंग दिखनी स्टार्ट हो जाएगी।
हम्म, और पैसे कमाने कब तक शुरू हो जाएँगे कितने टाइम में?
हाँ, अब अगर जब इंडिया में कर रहे हो तो उसका अलग है, और अब बाहर कर रहे हो तो अलग, क्योंकि C P C C T R वो मैटर करेगी।
तब भी हम कितना मोटा मोटी समय पकड़ के चल सकते हैं?
मिनिमम अगर रखो तो तीन महीने तो तीन महीने।
तीन महीने रगड़ के काम करना पड़ेगा।
अगर आप बिल्कुल न्यू भी हैं, बिगनर है, आपको आता ही नहीं है कुछ, तो आपको सीखना पड़ेगा पहले तो।
हम्म।
एक महीना तो आपको, दो महीने तो सीखने में ही लगेंगे कि क्या है, उसको इम्प्लीमेंट करने में लगेगा, उसमें कुछ इश्यू आता है तो आपको ठीक भी करना है वो।
हम्म। बराबर।
तो ये है, थोड़ी नॉलेज भी होनी चाहिए आपको वर्डप्रेस की, वो वो सीखना पड़ेगा आपको पहले।
हम्म।
वर्ड मैंने सबसे पहले ब्लॉगर सीखा था, ब्लॉगर, ब्लॉग पोस्ट,
सेम ईयर मैंने भी ब्लॉग ब्लॉगर से शुरू किया था।
वो मैंने उससे ही शुरू किया, उस पर चीज़ें सीखी, जो जो चीज़ नहीं आती थी मैं सर्च करता था, फिर यूट्यूब से देखा, फिर मैंने इम्प्लीमेंट की। एक नहीं, मतलब मैंने बीस यू ब्लॉग बनाया सीखने के लिए बस। लोग कहते हैं ना कि वो बंदा इतना कमा रहा है एकदम इतने, पर उसके पीछे उसकी मेहनत है, वो नहीं दिखती।
बिल्कुल। तो वही कमाने से आया कि थोड़ा बहुत अगर <laughs> रेवेन्यू आप दिखाएँ हमारी जनता को
हाँ श्योर, मैं दिखा दूंगा आपको।
तो ऐसे ही अब मेरे को दिखा दीजिए मैं स्क्रीन पे लगा ओके गाइस तो मैं देख पा रहा हूँ स्क्रीन पे यहाँ पर अच्छा ये मीडिया वाइन यूज़ करते हैं आप।
ओके,
मीडिया वाइन क्या होता है थोड़ा बताएँगे?
mediavine AdSense, mediavine एक थर्ड थर्ड पार्टी एक वो है ad network, premium premium ad net ये।
Google ad exchange जैसा।
हाँ, पर ये सिर्फ आपको टायर वन कंट्री जो यूएसए का ट्रैफिक पे ही आपको अप्रूवल देगा।
हाँ। ओके गॉट इट तो यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि जो कल का इनकम दिखा रहा है टेंथ फेब का अभी वीडियो हम शूट कर रहे हैं यहाँ पे और टेंथ फेब का है डेढ़ सौ डॉलर और अभी तक ग्यारह दिन में यहाँ पे बन चुका है थर्टी फोर हंड्रेड डॉलर्स और लास्ट मंथ बना है सेवन थाउज़ेंड डॉलर्स ठीक है मतलब इस महीने थोड़ा ज़्यादा बन रहा है ओके तो सात हज़ार डॉलर इससे बना है।
हम्म,
इसके अलावा और भी आपके
जैसे गेस्ट पोस्ट अलग हो गया, एफिलिएट वो अलग है, हाँ एडसेंस भी है,
गेस्ट पोस्ट हो गए। और गूगल एडसेंस भी करते हैं? वो वो दिखाएँगे आप?
वो भी हाँ इसमें ही है।
अच्छा इसी में एक मिनट तो तब मैं देख लेता हूँ। ओके नवंबर 2023 में तेईस हज़ार डॉलर बने हैं
हम्म,
और दिसंबर में दिखा रहा है आठ हज़ार छः सौ। ओके और जनवरी 2024 में सात हज़ार बने हैं मतलब वही सेवन टू एट के इसमें बन रहे हैं।
अगर एवरेज लगाओगे तो
हाँ और बाकी गेस्ट पोस्ट और गूगल एडसेंस मिला के टेन के क्रॉस कर जाता है।
गेस्ट पोस्ट और एफिलिएट वो एट टू टेन रहते ही है।
ओके तो गाइस थोड़ा सा भी अगर आपको लगा ट्रांसपेरेंसी का दूसरा नाम Satish K Videos तो लाइक हो जाए।
बाकी गेस्ट पोस्ट से पेपल पे सारा,
पेपाल से पेपाल का रिपोर्ट दिखा देंगे आप?
पेपल का मैं रिपोर्ट दिखा दूंगा आपको।
ठीक है तो गाइस पेपाल का जो रिपोर्ट होगा हम आपको स्क्रीन पे लगा देंगे, आप लोग देख लेना। तो किशन भाई फ़िलहाल आपसे हमने इतनी चीज़ें पूछी, जाते जाते आप अगर मेरी ऑडियंस को बताओ कोई तीन चीज़ें, तीन टिप्स blogging में अगर कोई उतर रहा है तो उनके लिए क्या देना चाहोगे आप?
blogging में सबसे पहले तो अगर वो उतर रहा है तो उसको पहले स्किल वो सीखना है, दूसरा पेशेंस रखना है। अगर काम कर रहा है पेशेंस, आपको जैसे प्रॉपर एसईओ और वर्डप्रेस, ये दो तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है अगर blogging में आप आ रहे हो तो।
क्या क्या स्किल्स सीखने हैं? ठीक है। हम्म।
और दूसरा अगर आप राइटिंग स्किल आपको आती है तो ये प्लस पॉइंट है आपके लिए, नहीं तो अगर आप थोड़ा सा बजट है तो फिर राइटर आपको हायर करना पड़ेगा।
ठीक है।
तीसरा है आपको कंटेंट जो है आपको उसकी जो फ्रिक्वेंसी है ना वो सेट करनी पड़ेगी। अगर आप डेली एक आर्टिकल डाल रहे हो तो डेली ही डालना है, अगर आप हफ्ते में तीन डाल रहे हो तो तीन डालो और सेम टाइमिंग रखो।
ओके। हम्म।
अगर जैसे मॉर्निंग में डाल रहे हो तो मॉर्निंग में ही, हाँ मतलब जो भी टाइम रखोगे वो सेम ही रखनी है आपको।
पोस्ट करो। हम्म।
तो उससे जो रिजल्ट आएंगे ना वो आपको जब आप करोगे ना खुद ही कहोगे हाँ ये प्लस पॉइंट है।
बढ़िया।
और दूसरा जो ओल्ड कंटेंट, मैंने आपसे बात हुई थी, ओल्ड कंटेंट को आप हमेशा अपडेट करते रहना, पीछे अब हाँ रिफ्रेश अपडेट करते रहना, तो उससे भी आपकी रैंकिंग में हंड्रेड परसेंट जो मैंने एक्सपीरियंस किया है पूरा वो भी बूस्ट मिलेगा।
पीछे वाले कंटेंट को रिफ्रेश करते रहो। जी। चलो बढ़िया।
और एक एक्सपायर डोमेन पे अगर बिगनर काम कर रहा है तो वो मतलब स्टार्टिंग में एक्सपायर डोमेन पे ना करे तो वही बेस्ट है, क्योंकि आ, हम भी अगर करते हैं जैसे चार डोमेन भी ले रहा हूँ तो उसमें ज़रूरी नहीं है वो चारों ही मेरे चलेंगे।
हाँ। हम्म। इसमें मतलब यह है कि पैसे भी लगेंगे और थोड़ा एक्सपीरियंस होना चाहिए, थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए,
हम्म तो आप कुछ टाइम बाद और आपका बजट है, आप रिस्क ले सकते हो कि मैंने दस हज़ार का ख़रीदा है डोमेन, अगर ये चला भी गया तो मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
मतलब गेम समझ में आ जाए उसके बाद ये चीज़ें करनी चाहिए।
हाँ एक्सपायर्ड पे तब जाएं आप, फ्रेश पे जाओ, फ्रेश भी आज भी काम करता है।
बराबर। हम्म। इवन हमने फ्रेश डोमेन लेके अलग अलग हमने करे हैं, वो तो वो हमने इंडिया में करे हैं, यूएस में अभी नहीं किया हमने।
हाँ नहीं मैंने भी फ्रेश यूएस में करे हैं, वो करता भी हूँ और करे भी हैं, तो वो भी काम करेंगे।
ओके बढ़िया। और अभी तक हमने कितनी साइट्स आपने बना दी होगी?
बहुत सारे फिफ्टी प्लस हैं, मतलब अभी करंट में तो कम है, बट जो मैं करता हुआ आया हूँ फिफ्टी प्लस से मैंने
पचास से ज़्यादा। ओके। तो भाई जैसे आप इतने टाइम से blogging से पैसे बना रहे हो, तो इन पैसों से आपने अभी तक मतलब क्या क्या किया है, कहाँ खर्च किया है, कहाँ इन्वेस्ट किया है?
घूमने में खर्च किया है और भी गाड़ी ली है, और अभी कुछ टाइम बाद घर का प्लान, घर लेना।
ओके बढ़िया, बधाई हो आपको गाड़ी के लिए। अच्छा घर लेने वाले हो आप, क्या बात है, बधाई हो आप। तो मतलब blogging को कितना आप श्रेय देना चाहोगे इसमें?
Full hundred percent blogging.
full
अगर मैं जॉब में होता, आज सरकारी नौकरी भी कर रहा होता, तो मुझे नहीं लगता मैं ये
लेकिन सरकारी नौकरी वालों को ना मतलब अलग से इज्जत मिलती है सोसाइटी।
इज्जत ठीक है, वो इज्जत कुछ टाइम के, मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू, मैं कह नहीं रहा किसी को, मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है, जब तक आप डिपार्टमेंट में हो तब तक ही मिलनी है।
हाँ।
साठ साल बाद फिर भी रिटायर होना है आपको, उसके बाद आपको कोई नहीं पूछता।
सही बात है। और जब तक उस पोजीशन में हो लोग बातें करेंगे।
ये तो है। और नहीं काम किया है चार साल सेम पोजीशन पे, जिसके लिए मैं परमानेंट के लिए तैयारी कर रहा था, सेम पोजीशन में मैंने चार साल काम किया है। तो मैंने वहाँ पे मतलब रियलाइज़ कर लिया तो कुछ नहीं है।
Thank you so much Kishan भाई, अच्छा लगा आपसे बात करके। इवन बहुत सारी चीज़ें हमने बात करी, ज़्यादातर हमने ध्यान में रखा है बिगनर्स को टारगेट किया है। इनफैक्ट अगर आपको डिटेल से जानना है blogging एंड ऑल के बारे में तो हमने पूरा का पूरा ऑलमोस्ट एक क्रैश कोर्स बना के रखा है जो बिगिनर लेवल से पूरा स्टार्ट करने से लेके मोनेटाइजेशन तक का, तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अलग-अलग इनके जैसे ही और ब्लॉगर्स के भी हमने वीडियोस करे हैं, तो आप उन वीडियोस को देख सकते हैं इंस्पिरेशन के लिए, इंसाइट के लिए। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना, क्योंकि बिल्कुल फ्री और साथ ही साथ यहाँ पर inspiring गेस्ट को भी मैं लेके आता रहता हूँ और मनी मेकिंग से रिलेटेड हम बातें करते रहते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए आप जहाँ भी रहो मचाते रहो।
जाते रहो।